तो देखेगा आज के इस वीडियो में हम यह सिंपल सा बॉर्डर का डिजाइन बनाएंगे यह डिजाइन जो है बिगनर्स इजली बना पाएंगे काफी असान है टू रोज का है तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हम यह बॉर्डर का डिजाइन बनाएंगे सबसे पहले अपनी row first edge stitch को उतार लेंगे दागा अपना पिछे की तरफ करेंगे और अपने फंदे जो है हम सीजे सीजे बनाना स्चार्ट कर लेंगे अपने border के design की row first हमने सारे फंदे अपने सीजे सीजे बना लेने हैं टोटल ये pattern हमारा two rows का है जिसे हमने बार-बार दोराते हुए जाना है तो हमारा border बनके त्यार हो जाएगा आप देख सकते हैं अगर आप beginners हैं तो simple इस तरीके से आपने अपनी slide आजनी है दागा जो है इस तरीके से डाल देना है slide के अपर और इस तरीके से निकाल लेना है तो इसी तरीके से हम अपनी row first को complete कर देंगे तो देख सकते हैं हमने अपनी row first को complete कर दिया है turn हो जाएंगे wrong side row second में जाएंगे जो कि final row है हमारे pattern की as stitch को उतार लेंगे डागा पिछे की और करके तो इसे भी हमने क्या करना है इस तरीके से सिधा सिधा बनाना है यानि की दोरू तरफ से हमने इस तरीके से जो है slide डालनी है दागा अपनी slide के पर ले लेना है और इस तरीके से फंदा निकालके इसे drop कर देना है तो इसी तरीके से आपने जो है यही दो रूपी करनी है rows right side से और wrong side से तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जब हम बार बार इसे दोराते हुए जाएंगे two rows को तो हमारा इस तरीके से जो है simple border का डिजाइन जो है बन के त्यार हो जाएगा hope की वीडियो आपके लिए helpful रहा हो आपको अच्छा रगा हो तो please like कर लिजे साथी अपनी family और friends के साथ share कर लिजे जो knitting सीखना चाहते हैं और मेरे चनल को subscribe कीजएगा thank you